हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का AYfi online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सामान्य विज्ञान से इनके General Science के IMPORTANT क्वेश्चन आपके एमसीक्यू टेस्ट के रूप में आप लगाने वाले हैं, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें, वीडियो में आप जुड़े रहें। ये सभी आपके आगामी परीक्षा हेतु आपके लिए महत्वपूर्ण क्लास आपके रहने वाली है, तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। प्रश्न आपके लिए एसएससी का एग्जाम हो, चाहे रेलवे का हो, या फिर आप पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम हो, या फिर स्टेट एग्जाम से संबंधित क्वेश्चन पूछें जिसमें आपके लिए General Science का आपसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएं, तो ये आप वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। इसमें मैं आपके लिए टॉप 35 क्वेश्चन आपके लिए इसमें कराऊंगा जो आपके सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें। चलिए क्वेश्चनों को शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। साथ ही साथ जिनको आंसरों का पता है वो कमेंट में आंसर जरूर देते रहें। पहला प्रश्न है, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? आपको बताना है आपके जो बॉडी है उसकी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? लार ग्रंथि, थायराइड, यकृत या फिर अमाशय। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जो सबसे बड़ी ग्रंथि होती है आपको याद रखना है हमेशा, जो यकृत है वह आपकी सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। सी ऑप्शन आपका इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रश्न है दूसरा प्रश्न क्या है, मनुष्य में मादा जनन अंग से किस हार्मोन का स्राव होता है? मादा जनन अंग यानी कि फीमेल से जो कौन सा हार्मोन है वह स्राव होता है, आपको बताना है। ऑप्शन है एस्ट्रोजन, बी है प्रोजेस्ट्रॉन, सी है रिलैक्सिन, डी है सभी कथन सत्य हैं, या फिर ये तीनों कथन सत्य हैं, इनमें से आपको बताना है। देखिए इस प्रश्न में आपको याद रखना है मादा जनन अंग से जो हार्मोन आपका स्रावित होता है आपको याद रखना है रिलैक्सिन हार्मोन, रिलैक्सिन के नाम से हार्मोन स्रावित होता है। सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन। तो दोस्तों आपकी मॉर्निंग में तो भारतीय संविधान की क्लासें आपकी चल रही हैं, उन्हें नहीं देखा तो उनको जरूर देखना। आपके लिए playlist के नाम पूरे संविधान की सभी वीडियो का playlist आपके डिस्क्रिप्शन में दे रखा है लिंक, जाके वीडियो के अंत में जरूर देख लेना। एक एक प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट हम कराते हैं। और वीडियो को लाइक कर दें। जो चैनल पर पहली बार जुड़ा है यदि आपको वीडियो हेल्पफुल लगी लगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन प्रश्न है, मनुष्य मनुष्य में ऐच्छिक गतियों ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण किसके द्वारा किया द्वारा होता है? ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण है वह किसके द्वारा होता है? ऑप्शन है सेरिब्रम, बी है थायराइड, सी है सेरिबेलम, डी है इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही जवाब होगा सेरिब्रम है। यह आपका आपकी मनुष्य में जो आपकी जो ऐच्छिक गति हैं उनको नियंत्रण करने नियंत्रण करने का कार्य करता है सेरिब्रम आपका मस्तिष्क के अंतर्गत। आप याद रखना है ए ऑप्शन इस प्रश्न का बिल्कुल आपका सही जवाब हो जाएगा, ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन आता है, प्रश्न है शरीर का तापक्रम कहाँ नियंत्रित होता है? जो आपका शरीर का तापमान है यानी कि तापक्रम है वह कहाँ पर नियंत्रित होता है? ऑप्शन है स्पाइनल कॉर्ड में, सेरिबेलम में, हाइपोथैलेमस में या फिर पिट्यूटरी। आपको बताना है इसमें से आप आंसर दें इसका। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
देखिए जिसने भी सी ऑप्शन इसमें चुना है आपका हाइपोथैलेमस में जो आपका तापक्रम है वह आपका हाइपोथैलेमस के अंतर्गत क्या होता है, तापक्रम आपको याद रखना है। हाइपोथैलेमस में थैलेमस आपका इसे नियंत्रित करता है शरीर के तापक्रम को। सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का। अगला क्वेश्चन आता है, प्रश्न है अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है? बताना है अमीबा के अंतर्गत भोजन का अंतर्ग्रहण है वह किसके द्वारा होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका सही जवाब हो जाएगा कूटपाद आपका राइट आंसर हो जाएगा। ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा, कूटपाद आपका ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रश्न है निम्न में से कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? जो आपकी लार होती है उसमें कौन सा एंजाइम पाया जाता है इसे आपको बताना है। ऑप्शन है पेप्सिन, बी है ट्रिप्सिन, सी है टाइलिन, डी है काइमोट्रिप्सिन। आपको इसमें से छांटना है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही जवाब होगा आपका टाइलिन आपका राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा एंजाइम पाया जाता है? टाइलिन आपका सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन आता है, प्रश्न है वह प्रक्रिया जिसके द्वारा मनुष्य श्वास ग्रहण करता है तथा छोड़ता है वह है कौन सी है प्रक्रिया आपको बताना है। श्वसन कौन सी है, श्वासोच्छ्वास या फिर प्रश्वास या फिर निश्वास। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए इस प्रश्न का जिसने ऑप्शन नंबर बी चुना है उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आपका इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, प्रश्न ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्राय किसका उपयोग करती हैं? ऊर्जा उत्पादन के लिए आपकी जो कोशिका हैं वह किसका उपयोग करती हैं? ऑप्शन है, ए ऑप्शन है अमीनो अम्ल, बी है ग्लूकोज, सी है वसा, डी है सुक्रोज। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा किसका उपयोग करती हैं? ग्लूकोज का उपयोग करती हैं। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन इनकी ग्लूकोज का ये उपयोग करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अभिक्रिया द्वारा पौधे में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचता है? तो किस अभिक्रिया द्वारा पौधों में जो ऑक्सीजन है वह बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचता है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन विसरण के द्वारा, बी ऑप्शन इस प्रश्न का बिल्कुल आपको सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दसवां प्रश्न, प्रश्न श्वसन की अभिक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति क्या होती है? ऑप्शन है विघटन, दहन, परिवर्तन या फिर संश्लेषण। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा विघटन, आपका ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, विघटन आपका सही जवाब हो जाएगा ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन आता है, प्रश्न है खाद्य पदार्थों का पौधे में स्थानांतरण का मुख्य रूप कौन सा है? खाद्य पदार्थों का पौधों में जो स्थानांतरण का जो मुख्य रूप है वह कौन सा होता है बताएं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सुक्रोज, यानी कि सी ऑप्शन जिसने भी चुना है सी ऑप्शन सुक्रोज आपको याद रखना है, सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, प्रश्न है एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है? यदि हम बात करें एक स्वस्थ मनुष्य की, उसका रक्तचाप कितना होगा? नब्बे, साठ, एक सौ बीस, अस्सी, दो सौ, एक सौ तीस, एक सौ चालीस या फिर एक सौ साठ।
तो इसका राइट आंसर होगा आपके जो स्वस्थ मनुष्य है, यानी कि आपका जो रक्तचाप होगा एक स्वस्थ मनुष्य का, उसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ बीस बाई एक सौ बीस से अस्सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक सौ बीस से अस्सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। बी ऑप्शन आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, प्रश्न है, मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली है। मनुष्य के मस्तिष्क की जो सबसे बाहरी झिल्ली कौन सी होती है? तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ड्यूरामीटर। याद रखना है क्या होती है, कौन सी होती है? ड्यूरामीटर आपका राइट आंसर हो जाएगा। सी ऑप्शन सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है चौदहवां प्रश्न, प्रश्न मनुष्य के सूंघने की क्षमता को नियंत्रित करता है। जो आप सूंघते हो उसकी क्षमता है, उसको नियंत्रित करने का कार्य कौन करता है? ऑप्टिक पाली, घ्राणेंद्रिय पाली, सेरिब्रम या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा घ्राणेंद्रिय पाली आपका राइट आंसर हो जाएगा। बी ऑप्शन सही आंसर होगा। बी ऑप्शन आपको याद रखना है, आपके सूंघने की क्षमता को नियंत्रित करने का कार्य करती है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र क्या है? मनुष्य के अंतर्गत बुद्धि और चतुराई का केंद्र कौन सा है? सेरिबेलम, हाइपोथैलेमस, सेरिब्रम या फिर स्पाइनल कॉर्ड। बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा आपका सेरिब्रम आपका राइट आंसर हो जाएगा। बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र क्या है? सेरिब्रम आपका होता है। सी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलहवां प्रश्न, रक्त में ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित करता है। आपका जो ब्लड है उसके अंतर्गत जो ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित कौन करता है? बताइए चारों ऑप्शनों से राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इस प्रश्न का आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका इंसुलिन के कारण क्या होता है? डी ऑप्शन से हो जाएगा इंसुलिन के कारण आपका डी ऑप्शन इस प्रश्न का बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन क्या है? तो यह इसका प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑक्सीजन एक प्रकार से क्या है? ऑक्सीजन क्या है? एंजाइम आपका राइट आंसर हो जाएगा। सी ऑप्शन से हो जाएगा एंजाइम आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अगला क्वेश्चन है जैव प्रक्रम के अंतर्गत कौन आता है? जैव प्रक्रम के अंतर्गत कौन आता है? पोषण, उत्सर्जन, श्वसन या फिर सभी। तो आपको याद रखना है जैव प्रक्रम के अंतर्गत आपको पोषण भी आता है, उत्सर्जन भी, श्वसन भी आता है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। ये सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है गोबर छता किसके अंतर्गत आता है? जो आपको गोबर छता है वह किसके अंतर्गत आता है? परजीवी, स्वपोषी, मृतजीवी या फिर परासनी। तो आपका गोबर छत्ता है जो आपका आता है मृतजीवी के अंतर्गत आता है। सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, प्रश्न है वायुमंडल में सामान्यतः सी ओ टू पाया जाता है। जो आपका सी ओ टू है वह वायुमंडल में सामान्यतः पाया जाता है अठहत्तर, इक्कीस, चार परसेंट या जीरो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट। तो इसमें राइट आंसर होगा जीरो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट आपका डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। डी ऑप्शन इस प्रश्न का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है छाया में पनपने वाले पौधे को हम क्या कहते हैं? हेलियोफाइट्स, थियोफाइट्स, सियोकाइट्स या फिर इनमें से कोई नहीं।
तो आपके छाया में पनपने वाले पौधों को हम सियोकाइट्स के नाम से जानते हैं। याद रखना है किस नाम से जानते हैं, सियोकाइट्स के नाम से जानते हैं। सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा इक्कीसवें प्रश्न का। अगला क्वेश्चन आता है, प्रश्न मनुष्य में मुख्य श्वसन अंग क्या है? जो आपका अपना जो श्वसन अंग है, मुख्य श्वसन अंग क्या होता है? फेफड़ा, नाक, ट्रेकिया या फिर क्लोम। तो आपका मुख्य श्वसन अंग होता है फेफड़ा। याद रखना है फेफड़े आपका मुख्य श्वसन अंग होता है ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, प्रश्न है मनुष्य में मुख्य श्वसन अंग क्या है? मनुष्य के अंतर्गत मुख्य श्वसन अंग क्या है? तो इसमें भी आपका फेफड़ा हो जाएगा, ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का। अगला क्वेश्चन है, प्रश्न है निम्न में से कौन सी बीमारी श्वस श्वसन तंत्र से संबंधित है? ऑप्शन है डायरिया, टीबी, निमोनिया, बी और सी दोनों। तो बताइए कौन सी बीमारी है? तो इसमें आपको राइट आंसर हो जाएगा। देखिए टीबी आपके श्वसन से संबंधित है और आपके निमोनिया, ये दोनों आपके श्वसन से संबंधित होती हैं। बी और सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि डी ऑप्शन, यानी बी और सी दोनों आपको दे रखे हैं, तो डी ऑप्शन आपका इसमें प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उच्च रक्तचाप की अवस्था को हम क्या कहते हैं? ऑप्शन है हाइपोटेंशन, पक्षाघात है, हाइपरटेंशन या इनमें से कोई नहीं। तो आपको उच्च रक्तचाप की अवस्था को हम किस नाम से जानेंगे? तो याद रखना है हाइपरटेंशन के नाम से जानते हैं। सी ऑप्शन सही हो जाएगा हाइपरटेंशन। अगला क्वेश्चन है, प्रश्न है मछलियों में उत्सर्जी पदार्थ क्या है? आप मछलियों के अंतर्गत जो उत्सर्जी पदार्थ है वह क्या होता है? एमिनो अम्ल, बी है यूरिक अम्ल, सी है यूरिया, डी है अमोनिया। तो इसमें आपका अमोनिया है राइट आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन से हो जाएगा अमोनिया आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रश्न है पौधों में आवश्यकता से अधिक जल किस प्रक्रिया द्वारा बाहर निकाले जाते हैं? पौधों के अंतर्गत आवश्यकता से अधिक जल किस प्रक्रिया द्वारा बाहर निकाले जाते हैं? तो इसमें सही जवाब हो जाएगा आपका वाष्पोत्सर्जन के द्वारा, बी ऑप्शन से हो जाएगा वाष्पोत्सर्जन आपका राइट आंसर हो जाएगा छब्बीसवें प्रश्न का। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसके किसे प्रकाश संश्लेषी अंग कहते हैं? निम्न में से किसे हम प्रकाश संश्लेषी अंग कहते हैं? पत्ती, हरित लवक, स्टोमाटा या फिर जड़। याद रखना प्रकाश संश्लेषी अंग आपका पत्ती हो जाएगी, ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, पत्तियां आपकी प्रकाश संश्लेषी अंग होती हैं। अगला क्वेश्चन है, पौधों में गैसों के आदान प्रदान के लिए रहते हैं। पौधों में जो गैसों के लिए आदान प्रदान के लिए क्या रहते हैं बताइए? जड़, रंध्र, टहनी या फिर तना। इसका राइट आंसर हो जाएगा रंध्र आपका सही हो जाएगा, बी ऑप्शन, रंध्र आपका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, प्रश्न फेफड़ा का आकार होता है। फेफड़ा का आकार क्या होता है? गोलाकार, बेलनाकार, शंक्वाकार या फिर अंडाकार।
तो आपके फेफड़े का जो आकार होता है वह होता है आपका शंकु आकार, आपका सही जवाब हो जाएगा सी ऑप्शन, शंकु आकार आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसवां प्रश्न, इसका आंसर दें सभी। भोजन का पाचन किस प्रकार की अभिक्रिया है? जो आपका भोजन है उसका पाचन किस प्रकार की अभिक्रिया होती है? ऑप्शन है उपचयन, संयोजन, सी है उपचयन, डी है विस्थापन। तो आपको याद रखना है आपका भोजन का पाचन है वह आपकी उपचयन प्रकार की एक अभिक्रिया होती है। ए ऑप्शन से हो जाएगा उपचयन, जिसने भी ए ऑप्शन चुना है उनका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है हार्मोन शब्द का नामकरण किसने किया था? जो आपका हार्मोन शब्द है उसका नामकरण किसने किया था? रॉबर्ट, अरस्तु, बेलिस या फिर बेलिस एवं स्टार्लिंग या फिर ब्राउन पोर्टर। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बेलिस एवं स्टार्लिंग, आपका सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। हार्मोन शब्द का नामकरण है वह किसके द्वारा किया जाता है? IMPORTANT क्वेश्चन है, आप इसे स्टार लगा लें। इसका क्वेश्चन को आप काफ़ी बार क्वेश्चन रिपीट भी हुआ है। तो बेलिस एवं स्टार्लिंग को कहा जाता है हार्मोन शब्द का नामकरण के लिए। अगला क्वेश्चन है पृथक्करण का नियम किसने दिया था? सभी क्वेश्चन आपके लिए IMPORTANT है। पृथक्करण का जो नियम है वह किसने दिया था? ऑप्शन है एसी एसीरियंस, बी है डार्विन, सी है मेंडल, डी है बेबीलोनियन। बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा? सभी का कमेंट में जरूर आंसर आना चाहिए जिसको पता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मेंडल। आपका जो पृथक्करण का नियम है वो किसके द्वारा दिया गया था? तो यह आपका मेंडल के द्वारा दिया गया था। तो जिससे सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रश्न का क्या आंसर हो जाएगा? C option. अगला क्वेश्चन है प्रश्न नेक्स्ट प्रश्न है जीव विज्ञान, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? जीव विज्ञान शब्द का जो सर्वप्रथम प्रयोग है वह किसके द्वारा किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका लेमार्क एवं ट्रेविरेनस ने जीव विज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। ए ऑप्शन राइट हो जाएगा लेमार्क एवं ट्रेविरेनस। आपको याद रखना है इस प्रश्न को, काफी बार यह क्वेश्चन भी कांस्टेबल के एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जीव विज्ञान के जनक के नाम से जाने जाते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा अरस्तु को जीव विज्ञान के जनक के नाम से जाना जाता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? अरस्तु, सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अब इससे पहले आपसे पूछा था सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, वो इसमें है जीव विज्ञान के जनक के नाम से आपसे पूछा गया है, तो सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, अरस्तु को जाना जाता है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, प्रश्न है अगला, वनस्पति विज्ञान के जनक के नाम से जाने जाते हैं। अब आपको छांटना है वनस्पति विज्ञान के जनक के नाम से कौन छांटे जाते हैं। इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लें इस प्रश्न को। ऑप्शन है थियोफ्रेस्टस, डार्विन, पुरकिंजे या फिर अरस्तु। देखिए दोस्तों, आपकी मॉर्निंग में आपकी इंडिया जी के अंतर्गत भारतीय संविधान की आपकी मॉक टेस्ट के रूप में क्लासेस चल रही हैं। यदि उनको नहीं देखा है तो उनका लिंक आपके लिए डिस्क्रिप्शन दे रखा है। सभी वीडियो का, संविधान की सभी वीडियो का जाके वीडियो के अंत में जरूर देख लें। एक एक प्रश्न उसमें भी आपके लिए इंपॉर्टेंट कराए जाते हैं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें, जो नए जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा आपका? सही जवाब होगा थियोफ्रेस्टस को वनस्पति विज्ञान के जनक के नाम के नाम से जाना जाता है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा थियोफ्रेस्टस। अगला क्वेश्चन है, प्रश्न है, बॉटनी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई है? बॉटनी शब्द है, इसकी उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई है? ऑप्शन है ग्रीक भाषा, बी है लैटिन, सी है फ्रेंच, डी है पुर्तगाली। तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा ग्रीक, यानी कि बॉटनी शब्द की उत्पत्ति है वह किस भाषा के शब्द से हुई है? ग्रीक भाषा के शब्द से हुई है। तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाता है। दोस्तों ये थे आज के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। आपकी मॉक टेस्ट के रूप में क्लास है सामान्य विज्ञान की आपकी चल रही है। आप इस वीडियो को लाइक कर दें, जो इस चैनल पर पहली बार जुड़ा है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑल कर लें, जिससे जो भी हमारा नया वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। वीडियो को शेयर कर दें। आपकी मॉर्निंग में इंडिया जी के अंतर्गत भारतीय संविधान की क्लास हो रही है, उन्हें नहीं देखा है तो जाके जरूर देख लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।